Hello friends, welcome back. This is Kriti Verma. Welcome to my channel Biology Byte. आज का टॉपिक है stress is making people sick. कैसे स्ट्रेस धीरे धीरे लोगों को बीमार बना रहा है, तो आइए इसे देखते हैं। यार ये ऑफिस का काम कितना होता है ना, मेल्स पे मेल, मीटिंग पे मीटिंग, और ये रिमोट वर्किंग ने तो स्ट्रेस और बढ़ा दिया है। लोग आधी रात में ऑनलाइन दिख रहे हैं, काम है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने से बाल सफ़ेद हो जाते हैं, बीपी की प्रॉब्लम हो जाती है, हेडेक होने लगती है। ये सब तो आपने सुना ही होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि स्ट्रेस की वजह से कई बार लड़कियों की पीरियड्स भी मिस हो जाते हैं। लड़कों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसी प्रॉब्लम हो रही है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन मतलब वो जो शुभ मंगल सावधान में आयुष्मान खुराना को प्रॉब्लम हुई थी। इतना ही नहीं, बहुत से लोगों में स्ट्रेस की वजह से सेक्स ड्राइव खत्म हो जाती है। लेकिन ये सब कुछ होता क्यों है? जवाब आपको मालूम है? गेस कीजिए। हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स। ये हर चीज़ में हॉर्मोन्स ले आती हूँ ना मैं, पर क्या करे, ये हॉर्मोन्स का किस्सा है ही इतना पुराना, इतना पुराना कि इसे समझने के लिए हमें चलना पड़ेगा स्टोन एज में। वो ज़माना जब लोग जंगलों में रहा करते थे और वक्त बेवक्त कुछ बिन बुलाए मेहमानों से भी आमना सामना हो जाता था, यानी बात सीधे ज़िंदगी और मौत की हो जाती थी। तो दिमाग को जैसे ही खतरा महसूस होता, वो शरीर में फ़ौरन स्ट्रेस हार्मोन रिलीज करने का सिग्नल देता। एड्रीनल ग्लैंड फ़ौरन एड्रीनालिन और कॉर्टिसोल का कॉकटेल बनाना शुरू कर देते। इससे बीपी बढ़ जाता और दिल की धड़कनें भी। शरीर तय करता है कि इस समय डाइजेशन जैसे प्रोसेस ज़रूरी नहीं है, क्योंकि उस टाइम आपका बॉडी खतरे में होता है और उस समय बॉडी डाइजेशन वगैरह को प्रायोरिटी नहीं देती है। उस समय बॉडी ये सोचता है कि उसे बस खतरे से बाहर निकलना है। डाइजेशन जैसे प्रोसेस को रोक दिया जाता है और शरीर में दर्द का एहसास भी ना हो, ताकि सारी जान दुश्मन से लड़ने में लगा दी जाए। इससे फाइट एंड फ्लाइट मोड कहा जाता है, यानी लड़ सकते हो तो लड़ो, नहीं तो भाग जाओ। एक बार खतरा टल जाए तो शरीर फिर से आराम करने लगता है। दिमाग का वो हिस्सा जिसे हिप्पोकैम्पस कहा जाता है, वो यहाँ अहम भूमिका निभाता है। खतरा टलने के बाद ये बॉडी को रिलैक्स कर देता है, धड़कनें भी धीमी पड़ने लगती है और एंडोर्फिन्स रिलीज होने लगती है, जिससे बॉडी समझ जाता है कि अब स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और वही सब जो आदि मानव के साथ हुआ करता था, आज के मॉडर्न इंसान के साथ भी वही हो रहा है। रिसर्चर्स इस बात पे ध्यान दे रहे हैं कि टाइम प्रेशर, परफॉर्मेंस एंजाइटी और जॉब से जुड़े बाकी के तनाव का हमारे बॉडी पर क्या असर हो रहा है। वैसे मॉडर्न लाइफस्टाइल में stress देने वाली चीज़ों की कोई कमी नहीं है। डॉक्टरों ने पाया है कि लोगों के शरीर में stress हार्मोन की मात्रा बहुत ज़्यादा हो गई है, इतनी ज़्यादा कि इसका असर हिपोकैम्पस पे हो रहा है। डॉक्टर्स देख रहे हैं कि वो stress हार्मोन जो कभी हमें खतरे से बचाया करता था, आज वो हमें बीमार कर रहा है। हमें दिल की बीमारी हो रही है, डिप्रेशन हो रहा है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो रहा है, यहाँ तक कि आर्थराइटिस, कैंसर और डायबिटीज़ जैसी बीमारियों की बड़ी वजह भी stress बताई जा रही है। इसीलिए खुद को तनाव से दूर रखना बेहद ज़रूरी है और इसमें मदद करती है एक्सरसाइज। पुराने ज़माने में भी इंसान खूब भागदौड़ किया करते थे और इसलिए बड़े से बड़े stress का आसानी से भी सामना कर लेते थे। हॉर्मोन्स पर जो डिटेल वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने एड्रीनल ग्लैंड, एड्रीनालिन, कॉर्टिसोल के बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस करा था। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद ज़रूर देख लें। Stress के कारण होने वाली सबसे कॉमन प्रॉब्लम के बारे में, और वो है हेडेक। मैंने नोटिस किया कि ऑफिस में लोग हेडेक की गोली अपने पास ज़रूर रखते हैं, स्पेशली फीमेल्स। हेडेक हुआ नहीं कि मिंट की गोली की तरह पेन किलर गटक लिए, लेकिन गोली लेने के बाद भी कुछ लोगों का दर्द ठीक नहीं होता है। वो क्यों? हेडेक भी अलग-अलग तरह के होते हैं और गोली लेने से पहले हमें समझना चाहिए कि दर्द क्यों हो रहा है। तो आइए अब उसे समझते हैं। कुछ लोगों को अक्सर हेडेक की शिकायत रहती है। मेडिसिन्स की भाषा में इसे कहते हैं टेंशन हेडेक, यानी तनाव से होने वाला सर दर्द। इसमें पूरा सर भारी महसूस होता है, लगता है जैसे सिर पर हेलमेट लगा रखा हो। इस तरह का हेडेक हर कुछ दिनों बाद आता रहता है। ऐसे में खूब पानी पीना चाहिए और ताज़ा हवा में निकलना चाहिए। खेलने या एक्सरसाइज करने से ये दर्द झटपट खत्म हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों का हाल थोड़ा अलग होता है, उन्हें migraine की शिकायत होती है। है तो ये भी हेडेक ही, लेकिन थोड़ा पेचीदा। migraine शुरू होने से पहले थकावट महसूस होने लगती है, आंखों के आगे धुंध सी छाने लगती है। कुछ लोगों को तो सब ब्लर दिखाई देने लगता है, लाइट आंखों में चमकने लगती है। इसे देखते ही दिमाग में घंटी बज जानी चाहिए कि migraine का अटैक अब पड़ने ही वाला है। इसे ऑरा कहते हैं। migraine का दर्द अक्सर सर के किसी एक हिस्से में होता है। ऐसा लगता है जैसे कोई सर पर लगातार हथौड़ा मार रहा हो, लेकिन इनमें हवा पानी कुछ मदद नहीं कर रहा।
आप बस इतना कर सकते हैं कि रूम में अंधेरा करिए और सो जाइए। migraine का दर्द कई घंटों तक रहता है और इनमें दवा लेना भी ज़रूरी हो जाता है। यानी अगर stress की वजह से सर दुख रहा है तो पानी पीजिए और अपना लैपटॉप और फ़ोन प्लीज़ छोड़ दीजिए। थोड़ी देर के लिए बाहर टहल कर आइए। लेकिन लोग करते क्या हैं, बाहर तो निकलते हैं लेकिन चाय और सुट्टा मारकर आते हैं। इससे आपका दर्द जाने वाला नहीं है, बल्कि आप किसी और मुसीबतों को बुला लेंगे। कुछ के तो नाम अभी मैंने वीडियोज़ में थोड़ी देर पहले लिए हैं, थोड़ी और सुन लीजिए। Stress आपको देता है इंसोम्निया, यानी रात को नींद आना बंद हो जाता है और ये आपके डाइजेशन को ख़राब कर देता है, यानी आपको मिलती है कॉन्स्टिपेशन। मसल्स का तो इतना बुरा हाल करता है कि आप दिन भर पीठ और पैरों के दर्द की शिकायतें करते रहिए, इससे कोई आराम नहीं मिलेगा। इसके अलावा stress हार्मोन आपके मूड पर भी असर करता है। किसी को इसकी वजह से गुस्सा ज़्यादा आता है तो किसी को रोना। अब करे तो क्या करे, ब्रेक लीजिए जितना पॉसिबल हो, जब पॉसिबल हो ब्रेक लीजिए। बहुत लोगों को लगता है कि ब्रेक टाइम वेस्ट है, बट नहीं, ब्रेक लेने से प्रोडक्टिविटी बढ़ती है क्योंकि stress हार्मोन कम होंगे तो कंसंट्रेशन बढ़ेगी और जिस काम में पहले घंटों लग रहे थे वो अब मिनटों में हो जाएगा। तो अपनी सेहत का रखिए ख्याल। Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel. Thank you.